हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल 4exam power में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं 12th class geography यानी भूगोल का काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न। और ये जो महत्वपूर्ण प्रश्न है काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। इसमें जितने प्रश्न है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। और मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, अगर आप सभी क्वेश्चन को अच्छे से याद कर लेते हो तो एग्जाम में काफ़ी क्वेश्चन इसी से पूछे जा सकते हैं। तो सभी क्वेश्चन को आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। और मैं आपको बता दूं, अगर आपको इन सभी प्रश्नों का फ्री में पीडीएफ चाहिए तो इन सभी प्रश्नों का अगर आपको फ्री में पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप उसे ज्वाइन करके आप वहां से आसानी से फ्री में पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पहला है, निम्न में से कौन सा एक जनसंख्या परिवर्तन के कारक नहीं है? ऑप्शन ए है प्रवास, ऑप्शन बी है आवास, ऑप्शन नंबर सी है जन्म और ऑप्शन नंबर डी है मृत्यु। इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वह है ऑप्शन नंबर बी आवास, ठीक है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर अगला क्या है फ्रेंड्स, प्रतिकर्ष अपकर्ष कारक उत्तरदायी है। क्वेश्चन क्या है, प्रतिकर्ष अपकर्ष कारक उत्तरदायी है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए प्रवास के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किसने संयुक्त अरब अमीरात के लिंग अनुपात को निम्न किया है? यहाँ पे ऑप्शन चार दिया हुआ है। इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए पुरुष कार्यशील जनसंख्या का चयनित प्रवास, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या जनसंख्या का कार्यशील आयु वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है? क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी जनसंख्या संख्या जनसंख्या की कार्यशील आयु वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है। इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स, यानी 4 नंबर का जो सही आंसर है वह है option number D. Option number D क्या है, 15 से 59 वर्ष। इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी 15 से 59 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश का लिंगानुपात विश्व में सर्वाधिक है? ऑप्शन ए है लाटविया, ऑप्शन बी है जापान, ऑप्शन नंबर सी है संयुक्त अरब अमीरात और ऑप्शन नंबर डी है फ्रांस। इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए लाटविया का। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर छठा फ्रेंड्स, निम्नांकित में से किस देश में न्यूनतम जन्म दर पाई जाती है? इसका जो सही आंसर फ्रेंड्स वह है ऑप्शन नंबर डी संयुक्त राज्य अमेरिका में। अगला प्रश्न है, विश्व में सबसे अधिक प्रजनन वाला देश है। तो विश्व में जो सबसे अधिक प्रजनन वाला देश है फ्रेंड्स वह है ऑप्शन नंबर ए नाइजर। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 8वां क्या है फ्रेंड्स, निम्नांकित में से कौन सा आयु वर्ग नहीं है? क्वेश्चन क्या है, निम्नांकित में से कौन सा आयु वर्ग नहीं है? इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी 90 वर्ष से अधिक। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 9वां फ्रेंड्स, विश्व में सबसे अधिक नगरीकृत देश है। ऑप्शन ए है संयुक्त राज्य अमेरिका में, ऑप्शन बी है फ्रेंड्स ग्रेट ब्रिटेन में, ऑप्शन सी है ऑस्ट्रेलिया में और ऑप्शन नंबर डी है मिस्र में। तो इसका जो सही आंसर है यानी 9 नंबर का जो सही आंसर है वह है option number B Great Britain में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे अधिक लिंगानुपात किस देश का है? तो विश्व में जो सबसे अधिक लिंगानुपात है फ्रेंड्स वह है ऑप्शन नंबर ए लाटविया। अगला प्रश्न है 12 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, 100% शहरी जनसंख्या वाले देश का नाम है। ऑप्शन ए है सिंगापुर, ऑप्शन बी है थाईलैंड, ऑप्शन नंबर सी है जापान और ऑप्शन नंबर डी है इंडोनेशिया। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है, इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है यानी 13 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा विकास का सर्वोत्तम वर्णन करता है? क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में कौन सा विकास का सर्वोत्तम वर्णन करता है? यहाँ पे 4 ऑप्शन दिया हुआ है। इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी गुण के धनात्मक परिवर्तन। ठीक है, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 14 फ्रेंड्स, मानव विकास की अवधारणा निम्नलिखित में से किस विद्वान की देन है? यहाँ पे ऑप्शन ए है pro Amartya Sen, option B है doctor Mahbub ul Haq, option number C है LMC Sembel और ऑप्शन नंबर डी है रेटजेल। इसका जो सही आंसर है वह है option number B doctor Mahbub ul Haq. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा देश उच्च मानव विकास वाला नहीं है? ऑप्शन है नॉर्वे, ऑप्शन बी है अर्जेंटीना, ऑप्शन नंबर सी है जापान और ऑप्शन नंबर डी है मिस्र। इसका जो सही आंसर है यानी 15 नंबर का जो सही आंसर है फ्रेंड्स वह है ऑप्शन नंबर डी मिस्र। ठीक है, अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 16 है, उच्च जन्म दर एवं उच्च मृत्यु दर वाला महाद्वीप है। ऑप्शन ए है एशिया, ऑप्शन बी है अफ्रीका, ऑप्शन नंबर सी है उत्तरी अमेरिका और ऑप्शन नंबर डी है ऑस्ट्रेलिया। तो उच्च जन्म दर और उच्च मृत्यु दर वाला जो महाद्वीप है वह है ऑप्शन नंबर सी उत्तरी अमेरिका। ठीक है, अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश का मानव विकास सूचकांक उच्च नहीं है? इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर ए श्रीलंका का। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 नंबर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से कौन सा देश उच्च मानव विकास स्तर में सम्मिलित नहीं है? ऑप्शन ए है नॉर्वे, ऑप्शन नंबर बी है भारत, ऑप्शन नंबर सी है ऑस्ट्रेलिया और ऑप्शन नंबर डी है कनाडा। तो 18 का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी ऑस्ट्रेलिया। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा देश उच्च मानव विकास वाला है? यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा देश उच्च मानव वाला है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो 19 नंबर का जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी नॉर्वे। अगला प्रश्न है, अगला क्वेश्चन क्या है फ्रेंड्स, और 20 नंबर क्वेश्चन है, मानव विकास की अवधारणा निम्नलिखित में से किस व्यक्ति की देन है? इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी महबूब उल हक का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सी रोपण फसल नहीं है? यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, निम्न में कौन सी रोपण फसल नहीं है? ऑप्शन ए है कॉफ़ी, ऑप्शन बी है गन्ना, ऑप्शन नंबर सी है गेहूं और ऑप्शन नंबर डी है रबर। तो जो रोपण फसल नहीं है फ्रेंड्स वो है ऑप्शन नंबर बी गन्ना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है अगला, और निम्न देशों में से किस देश में शाकाहारी कृषि का फसल प्रशिक्षण किया गया? क्वेश्चन क्या है, निम्न देशों में से किस देश में शाकाहारी कृषि का फसल प्रशिक्षण किया गया? ऑप्शन ए है रूस, ऑप्शन बी है डेनमार्क, ऑप्शन नंबर सी है भारत और ऑप्शन नंबर डी है नीदरलैंड। इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी डेनमार्क। अगला प्रश्न है, फूलों की कृषि कहलाती है। तो फूलों की कृषि जो कहलाती है वह है ऑप्शन नंबर डी पुष्पों का उत्पादन। ठीक है, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी पुष्पों का उत्पादन। फूलों की कृषि क्या कहलाती है? पुष्पों का उत्पादन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी कृषि के प्रकार का विकास यूरोपीय औपनिवेशिक समूहों द्वारा किया गया? यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ फ्रेंड्स, इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी रोपण कृषि। अगला प्रश्न है, क्वेश्चन क्या है, और निम्न प्रदेशों में से किसमें विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि नहीं की जाती है? क्वेश्चन क्या है, निम्न प्रदेशों में से किसमें विस्तृत वाणिज्य अनाज कृषि नहीं की जाती है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है। इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स, यानी 25 नंबर का जो सही आंसर है वह है option number D Amazon basin. ठीक है, इसका जो राइट आंसर है वह है option number D Amazon basin. तो आज के लिए इतने हैं फ्रेंड्स, तब तक के लिए बाय।